हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का। आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश उपचुनाव के Exit Poll की। हमने आपको सर्वेज भी दिखाए थे, अब हम Exit Poll की बात करेंगे। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में नौ सीटों पर उपचुनाव हुआ है। करहल एक सीट है, सीसामऊ, फूलपुर, मझवा, कटेहरी, मीरापुर, कुंदरकी, गाजियाबाद और खैर। नौ सीटों पर उपचुनाव संपन्न हो चुका है। छिटपुट घटनाओं के बीच करीब करीब 50 प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया है और धांधली के आरोप में सात पुलिसकर्मियों को निलंबित भी कर दिया गया है। उपचुनाव में जो पुलिसकर्मी थे वो लोग वोटर्स की आईडी चेक कर रहे थे। मैं यहां पर क्लियर कर दूं कि पुलिसकर्मियों को वोटर आईडी चेक करने का अधिकार नहीं है चुनाव आयोग की गाइडलाइन के अनुसार। आईडी चेक करने के आरोप में पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई हुई है। अगर मैं सबसे ज़्यादा मतदान की बात करूं तो सबसे ज़्यादा मतदान हुआ है कुंदरकी में करीब करीब अट्ठावन परसेंट, वहीं गाजियाबाद में सबसे कम मतदान दर्ज किया गया है तैंतीस परसेंट। तो चुनाव संपन्न होने के बाद एक ट्रेंड है आजकल, Exit Poll आते हैं। तो TV अखबार का Exit Poll क्या है, तमाम जो एजेंसियां हैं उनका Exit Poll क्या है, सबसे पहले उनके अनुसार हम बात कर लेते हैं। क्योंकि देखिए, सबसे पहले आपको बता दूं कि जो भी एजेंसियों का सर्वे होता है और जो TV अखबार का सर्वे होता है, Exit Poll जो भी होता है वो सरकार को खुश करने के लिए होता है, वो सत्ताधारी पार्टी को खुश करने के लिए बनाया जाता है। चाहे Exit Poll सही हो गलत हो, उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता। इनका यही है कि भाई माहौल बना दो, जब काउंटिंग हो तो जो लोग जैसा सोच रहे थे वैसा ना सोचें, Exit Poll के हिसाब से सोचें जब नतीजे आएँ। इसलिए Exit Poll कराए जाते हैं और सरकार द्वारा प्रायोजित Exit Poll होते हैं, ऐसे भी अब आरोप लग रहे हैं। लेकिन Exit Poll आया है तो उसे जान लेना भी जरूरी है, उसके बाद हम करेंगे आगे चर्चा। यूपी चुनाव का पहला Exit Poll सामने आ चुका है। ये देखिए, जो सोशल मीडिया में इस समय चर्चा है वही मैं आपको दिखा रहा हूं। TV अखबार क्या सोचते हैं, कैसे सोचते हैं, पहले इसको देख लीजिए। तो टाइम्स now Bharat के Exit Poll में यूपी में बीजेपी को बढ़त दिख रही है। भाई बढ़त तो दिखेगी ही। नौ सीटों पर जानते हैं क्या किया है इन लोगों ने, नौ सीटों पर छह सीट बीजेपी को दे रहे हैं और तीन सीट समाजवादी पार्टी को। अगर मैं नौ सीटों की बात करूं तो गाजियाबाद, फूलपुर, खैर, यहां बीजेपी, मीरापुर में आरएलडी को जिताया जा रहा है, कटहरी से बीजेपी को जिताया जा रहा है, करहल, सीसामऊ, मझवा में समाजवादी पार्टी को जिताया जा रहा है इस सर्वे के अनुसार। एक और सर्वे है जो काफी ज्यादा वायरल है, वो है फलौदी सट्टा बाजार का। फलौदी सट्टा बाजार का सर्वे अक्सर सोशल मीडिया में वायरल होता है। तो फलौदी सट्टा बाजार का सर्वे क्या कहता है ये भी जान लीजिए। फलौदी सट्टा बाजार के अनुसार नौ सीटों में से चार सीटें चार सीटें समाजवादी पार्टी को और पांच सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिल सकती हैं। ये फलौदी सट्टा बाजार का सर्वे है। तो इस सर्वे में आपने देखा, TV मीडिया अखबार का सर्वे जो है उसमें आपने देखा कि बीजेपी समाजवादी पार्टी को सीटें दी जा रही हैं, बाकी पार्टियों का जिक्र तक नहीं है। ना तो एआईएमआईएम का जिक्र है, ना तो आज़ाद समाज पार्टी का जिक्र है और ना ही बहुजन समाज पार्टी जो कि राष्ट्रीय पार्टी है मायावती जी की। मायावती जी की पार्टी बसपा का भी जिक्र Exit Poll में कहीं भी नजर नहीं आ रहा है। कटेहरी में भी ये लोग भारतीय जनता पार्टी को जिता रहे हैं। देखिए, एक बात मैं यहां क्लियर कर देना चाहता हूं कि जो उपचुनाव होता है, जो उपचुनाव होता है वो सत्ता के लिए फायदेमंद होता है। माना जाता है ये सरकार का चुनाव है। तो ऐसे में सरकार ने साम दाम दंड भेद की नीति अपनाई है और ये लोग जीत जाएं इसमें कोई बट भी नहीं है। लेकिन सर्वे जिस तरीके से दिखाए जा रहे हैं उस पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि सर्वे ऐसे क्यों दिखाए जाते हैं कि उसमें सत्ताधारी पार्टी को ज़्यादा सीटें दी जा रही हैं, चाहे वो महाराष्ट्र का सर्वे हो चाहे झारखंड का सर्वे हो। इन Exit Poll में भी बीजेपी को आगे रखा गया है। अगर मैं महाराष्ट्र झारखंड के सर्वे की बात करूं एग्जाम्पल के तौर पर, तो इनके Exit Poll में महाराष्ट्र में महायुति है, झारखंड में एनडीए की सरकार बन रही है इनके सर्वे के अनुसार। लेकिन ऐसा नहीं है, लगातार TV अखबार झूठ बोलते हैं। अब मैं रियल सर्वे की बात करूंगा। रियल सर्वे जान लीजिए आप लोग। रियल सर्वे उत्तर प्रदेश की नौ सीटों का क्या है वो मैं आपको बताना चाहता हूं। और इससे पहले हमने आपको एक पोल भी दिखाया था, ओपिनियन पोल, जो कहीं हद तक, जो काफ़ी हद तक मैच करेगा, जब नतीजे आएंगे तब देख लीजिएगा। अब मैं Exit Poll, जो रियल Exit Poll सामने आया है उसकी बात करने जा रहा हूं, तो ध्यान से सुनिएगा जो रियल Exit Poll है। देखिए, करहल की बात कर लेते हैं। करहल में क्या हुआ? करहल जो है वो समाजवादी पार्टी अपना जीती रही है यहां पर, और इस बार भी करहल में समाजवादी पार्टी जीत सकती है। याद रखिएगा, आप लोग जो TV अखबार का सर्वे देख रहे हैं उससे इतर मैं सर्वे बता रहा हूं। करहल में समाजवादी पार्टी जीत रही है, जीत सकती है। सीसामऊ में भी समाजवादी पार्टी जीत सकती है, लेकिन मझवा में बात फंस गई है। मझवा में है कड़ा मुकाबला, तगड़ा मुकाबला। याद रखिएगा, अगर कोई हेरा फेरी काउंटिंग में नहीं हुई तो मझवा में बीएसपी आगे निकल सकती है। यह बात हो सकता है आप लोगों को हैरान करे, लेकिन वहां की रियलिटी के हिसाब से मैं बात कर रहा हूं। जो लोगों ने बताया, जहां पर चर्चा हो रही है मझवा में, खास तौर से अंडर करंट जो वहां पर नजर आया, बसपा मझवा जीत सकती है वहां के सर्वे के अनुसार, Exit Poll के अनुसार।
अगर कोई खेला मशीन में नहीं हुआ तो बसपा वहां ये सीट निकाल सकती है। अगर मैं फूलपुर की बात करूं तो फूलपुर में बीजेपी जीत सकती है, बीजेपी जीत सकती है। कटेहरी की बात करूं, कटेहरी की बात करूं तो यहां पर हर कोई, हर किसी के जुबान पर यह बात है कि यहां पर बीजेपी हार रही है, यहां पर बीजेपी हार रही है, लेकिन TV अखबार के Exit Poll में बीजेपी को जिताया जा रहा है। कटेहरी में जो चुनाव प्रचार हुआ, जिस तरीके से दमखम दिखाया गया, वो अपने आप में ऐतिहासिक था इस बार। हालांकि अगर आकाश आनंद भी कटेहरी जाते तो बात कुछ और होती, लेकिन दोस्तों आकाश जी ने इस बार प्रचार नहीं किया उपचुनाव में। इसको लेकर थोड़ी सी मायूसी है बहुजन समाज के वोटर्स में भी। अगली सीट है मीरापुर। मीरापुर की अगर मैं बात करूं, जहां Exit Poll में आरएलडी को जिताया जा रहा है, वहीं मीरापुर में त्रिकोणीय मुकाबला हो गया है, त्रिकोणीय मुकाबला। और वैसे बीजेपी यहां तो बाहर ही है, आरएलडी किस हिसाब से जीतेगी, क्यों जीतेगी, ये बड़ा सवाल है। क्या किया है आरएलडी ने भाई? बीजेपी के साथ गठबंधन कर लिया है आरएलडी ने, इसलिए आरएलडी वहां जीतेगी। ऐसा नहीं होगा। अगर मशीनरी का दुरुपयोग नहीं होगा तो यहां देख लीजिए चौंकाने वाले नतीजे आपको देखने को नहीं मिलेंगे। बस ये जान लीजिए इशारों में कि यहां पर त्रिकोणीय मुकाबला है। बीजेपी रेस से बाहर है, आरएलडी भी रेस से बाहर है, बीजेपी गठबंधन रेस से यहां पर बाहर लग रही है। कुंदरकी अगर मैं बात करूं, कुंदरकी में बेहद दिलचस्प मुकाबला है, एक तरफा नहीं है यहां पर, आमने सामने नहीं, एक तरफा नहीं, यहां पर भी त्रिकोणीय मुकाबला देखा जा रहा है जो सर्वे सामने आए हैं। और गाजियाबाद में इस बार बीजेपी की हार पक्की है, अगर काउंटिंग में दिक्कत नहीं हुई। एक चीज और, जो मशीन होती है वोटिंग के दौरान खराब होती है, लेकिन काउंटिंग के दौरान वो खराब नहीं होती है, इसको भी याद रखिएगा। ये भी इतिहास में दर्ज किया जाएगा। तमाम टेक्नोक्रेट ये कहते हैं कि मशीन सही नहीं है चुनाव के लिए, लोकतंत्र के लिए, लेकिन फिर भी हमारे देश में मशीन का प्रयोग हो रहा है, काउंटिंग भी हो रही है, वोटिंग भी हो रही है। तो गाजियाबाद में बीजेपी हार रही है। खैर सीट में मुकाबला बहुत दिलचस्प होगा। खैर सीट भी एक तरफा बीजेपी नहीं जीतेगी। वैसे मैं फिर से बता दूं कि जो उपचुनाव होता है वो सत्ताधारी पार्टी के लिए मुफीद होता है। तो ये है रियल सर्वे, ये है रियल सर्वे, और नतीजे आएंगे कल, नतीजे आएंगे कल। और जब काउंटिंग शुरू होगी आठ बजे, तब भी मैं आपको बताऊंगा कि रुझान किस तरीके से आ रहे हैं। रुझान बहुत ज़रूरी है देखना। यहां पर बीएसपी के लिए खुद को साबित करने का एक बहुत बड़ा मौका है। अगर बीएसपी यहां पर एक दो सीट भी जीत लेती है तो ये माना जाएगा वो लड़ाई में आ चुकी है, वो लड़ाई में शामिल हो चुकी है। बीएसपी को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तो ये चुनाव बीएसपी के लिए साख का सवाल है। तो ये चुनाव बीएसपी के लिए साख का सवाल बना हुआ है।
क्योंकि बीएसपी के जो ग्राफ हैं वो गिर रहे हैं, बीएसपी का जो ग्राफ है वो गिर रहे हैं। अब कैसे गिर रहे हैं इसके लिए तमाम लोग अपने अपने तरीके से विश्लेषण कर रहे हैं, लेकिन ये चुनाव बीएसपी के लिए काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। एक या दो सीटें अगर बीएसपी जीत लेती है तो ये मान लिया जाएगा कि भैया बीएसपी को हल्के में मत लीजिए। तो कल नतीजे आएंगे तो क्या आंकड़े आते हैं, कितनी वोटिंग पड़ती है और कहां पे कौन आगे पीछे रहता है, कौन कितनी सीटें जीतती है, कल हम आपको बताएंगे। बहरहाल इस Exit Poll को लेकर आप लोग क्या कहेंगे, आप लोग भी अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।